Uttarakhand में मौसम विभाग का अलर्ट एक बार फिर सही साबित हुआ। देर शाम आंधी के साथ हुई बारिश और ओलावृष्टि ने जमकर कहर बरपाया। आंधी से कई जगह पेड़ गिर गए तो कहीं बिजली की लाइन टूट गई, जिससे लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। वहीं हाईवे किनारे कई जगहों पर पेड़ की टहनियां टूटकर हाई टेंशन लाइनों के ऊपर जा गिरी, जिससे Nainital जिले के कई इलाकों में ब्लैकआउट हो गया। वहीं बिजली आपूर्ति न होने से कई इलाकों में पेयजल की व्यवस्था भी चरमरा गई।
कल शाम से नहीं है। बहुत दिक्कत क्या सोए भी नहीं है। बड़ी परेशानी हो रही है। का, काम भी बंद है हमारा तो बिना लाइट। हमारा ये सर्विस सेंटर है।
अब लाइट नहीं तो पानी आया लाइट?
पानी तो नहीं आया नहीं पानी आया ना लाइट आई ना सोए ना बैठे।
कल शाम को काफ़ी हैवी तूफान था। उस तूफान से हमारी काफ़ी रात उस समय तो हमारी सारी लाइनें बंद हो गई थी पूरे ज़िले की, अधिकतर Nainital से लेकर के यहाँ हल्द्वानी भी पूरा। और उसका रेस्टोरेशन वर्क हमारा रात भर चलता है, रात तीन बजे तक हमारे लोग काम करते रहे फील्ड में। तो जहाँ जहाँ पर पोल नहीं टूटे थे वो तो हमने रात ही रेस्टोर कर दिया था और बाकी काम चल रहा है। अभी कुछ जगहों पर जैसे ट्रांसफार्मर हमारे डैमेज हैं, जैसे ये देख रहे हैं अभी ट्रांसफार्मर डैमेज हो गया है, इसमें आकाशीय बिजली गिरी, लाइटनिंग, तो ऐसे कई केसेज अभी हल्द्वानी टाउन में करीब छः ट्रांसफार्मर डैमेज हुए हैं। उसके अलावा कम से कम हमारे साठ सत्तर पोल जो हैं टूटने को रिपोर्टिंग है अभी। और नुकसान लगभग इसमें मैं समझता हूँ लगभग अभी आकलन तो नहीं हुआ है, दस एक लाख रुपए लगभग इसमें क्षति हुई है अनुमानित।
सप्लाई की स्थिति क्या है, कहाँ कहाँ आज चालू हो जाएगी, कहीं टाइम लगेगा?
सप्लाई हमारी आज टाउन पूरा चालू हो जाएगा, हल्द्वानी ग्रामीण चालू हो जाएगा, रामनगर नाइन्टी परसेंट चालू हो जाएगा और हमारा गौलापार एरिया में टाइम लगेगा, उसमें बहुत ज़्यादा डैमेज है। और Nainital में भी हमारा दूरस्थ ओखलकांडा उधर एरिया में थोड़ा सा दिक्कत है अभी, वहाँ समय लगेगा, बाकी शहर में हमारा टाइमली हो जाएगा।
अधिकारियों के मुताबिक बिजली की लाइनों में बड़े फॉल्ट आए हैं और कई स्थानों पर आकाशीय बिजली गिरने से ट्रांसफार्मरों को नुकसान हुआ। वहीं आंधी तूफान से लगभग 10 लाख के नुकसान का अनुमान लगाया गया। पंजाब केसरी टीवी के लिए हल्द्वानी से तारा जोशी की रिपोर्ट।